नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीप्ति और आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ कि दिवाली की पूजा में surati kaise बनाई जाती है। पूरा आपको स्टेप बाय स्टेप मैं आज सिखाने वाली हूँ, तो चलिए हमारे वीडियो को शुरू करते हैं। और अगर वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से रेड बटन दबा के सब्सक्राइब कर लीजिए, ऑल पर क्लिक कर लीजिए, जिससे सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलेगी मेरे चैनल की, मेरे वीडियोस की। तो चलिए हमारे वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये जानकारी दे दूं कि ये क्या होता है। हमारे बुंदेलखंड में surati बनाई जाती है दिवाली के दिन। दीवार पर हम गेरू से बनाते हैं, लाल वाली जो मिट्टी आती है उससे हम बनाते हैं। उसको थोड़ा सा पानी में गीला कर कर हम किसी, अ, बड की हेल्प से या ब्रश की हेल्प से इसको बनाते हैं। तो मैं आज आपको कागज़ पर बनाकर बता रही हूँ। सबसे पहले तो आपको अपने एक कागज़ लेना है, बिल्कुल अच्छा साफ का, अ, कागज़ लें और उस पर सबसे पहले लिखें महालक्ष्मी जी सदा सहाय करें। और फिर उसके बाद आपको ये साइन बनाना है प्लस के। तो आपको ये बढ़ते हुए साइन बनाना है, पहले दो, फिर चार, फिर छः, फिर आठ, फिर दस और फिर से बनाना है दस, आठ, छः, चार, दो, ऐसे करके अपन को हमें बनाना है। और ये हमारी लक्ष्मी जी तैयार हो जाती हैं। हमें यहाँ पर दो लक्ष्मी जी बनानी होती हैं, तो यहाँ पर एक ये हम बड़ी बनाएंगे और इन्हीं के नीचे हम एक छोटी बनाएंगे। दोनों हमें कमल पर विराजित बनाना है, इससे कि आपको पता ही है कि माता लक्ष्मी कमल पर विराजित हैं। तो आपको यहाँ पर जो ये लक्ष्मी जी बना रहे हैं उसके नीचे कमल भी जरूर बनाना है। इसके आसपास आप चंदा, सूरज, अ, गणपति जी और तुलसी, ये सभी चीज़ें भी बनाना है। तो ये जो होता है ये बहुत ही शुभ माना जाता है। आप समझ सकते हैं कि, अ, एक तरीके से ये हमारे यहाँ ये पूजा सबसे ज़्यादा जो होती है दिवाली के दिन। दिवाली के दिन हम इसको दीवार पर बनाते हैं और फिर माता लक्ष्मी की यही पूजा हमारी की, की जाती है। वैसे तो हम जो मैंने आपके साथ शेयर की है पूरी दिवाली की पूजा वो भी की जाती है और इसको भी बनाया जाता है। तो आप अगर बनाना चाहें तो इस तरीके से बना सकते हैं। अब ये हमारे जो साइन है प्लस प्लस के वो पूरे हो गए हैं। अब सबसे पहले ऊपर हम मुकुट जैसा बनाएंगे माता के लिए और इस तरीके से मिलाते जाएंगे। आपको दिख रहा है दो दो को हमें मिलाते जाना है और ये पूरा एक सीक्वेंस बन जाएगा। बहुत ही सुंदर यहाँ पर माता लक्ष्मी बनकर रेडी हो जाएंगी। और ये जो होता है, ये जो बनाया जाता है वो घर का बड़ा बनाता है। अगर घर का बड़ा नहीं बना पा रहे तो कोई भी कन्या है आपके घर में, कोई भी बच्ची है, कोई भी लड़की है जिसको इंटरेस्ट है ये सब करने में, तो वो बनाए, क्योंकि ये जो होता है ये बहुत भाव से बनाई जाती है, भाव की भूखी होती है माता रानी। तो आप ये बहुत ही विधि विधान से बना सकते हैं। अगर आप दीवार पर नहीं बना पा रहे हैं तो आप कागज़ पर इस तरीके से बनाकर इसको चिपका दें सेलो टेप से और फिर इसकी पूजा कर सकते हैं। ये जो माथा है माता का, जो सिर है, वहाँ पर हम लोग तिलक लगाकर एक चांदी का सिक्का चिपकाते हैं। चांदी का चि-, सिक्का कैसे चिपकाएंगे?
उस दिन आप जो भी मिठाई का प्रसाद लगा रहे हैं वो मिठाई थोड़ी सी उस सिक्के पर उल्टी साइड पर लगा दें और फिर ये आप चिपका दें तो बहुत ही आसानी से चिपक जाता है। और इसको करने का मतलब ये होता है कि आपके घर में कभी भी धन की कमी नहीं होगी और माता लक्ष्मी सदैव आपके घर में वास करेंगी और आपका अपना आशीर्वाद आप सभी पर बरसाएंगी। तो इस तरीके से आपको ये जोड़ते जाना है और ये बनाते जाना है। बहुत ही आसान है। सबसे नीचे अब हम पैर बना देंगे माता लक्ष्मी के और एक तरफ हम कलश बनाएंगे। ये देख सकते हैं आप, एक तरफ हमने कलश बनाया है दोनों हाथों को आगे करते हुए धन से भरा हुआ एक कलश, जो कि माता रानी धन को गिरा रही हैं कलश में इस तरीके से। और नीचे एक कमल हमने बनाया है, एक छोटी लक्ष्मी जी भी नीचे बनाएंगे। बहुत सुंदर उनके कुंडल बनाएंगे, उनका उनके कंगन बनाएंगे, बहुत सुंदर उनको तैयार करके हम यहाँ पर रेडी करते हैं। बीच बीच में गोले गोले के निशान भी हम बना लेंगे। और इस तरीके से आपको एक तरफ तुलसी का पेड़ भी बनाना है और यही जो होती है वो वो कहलाती है surati. इसको आप ध्यान रखें कि गेरू से ही बनाया जाता है, जो कि लाल वाली मिट्टी आती है। आजकल ऑनलाइन भी लाल वाली मिट्टी मिलने लगी है, तो आप ले सकते हैं। वैसे पूजा की दुकान पे आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। तो हंसता हुआ मुस्कुराता हुआ चेहरा जरूर बनाए माता लक्ष्मी का, जिसमें वो स्माइल कर रही हैं, खुश है। क्योंकि जब भी हम किसी चीज़ की पूजा करते हैं, अगर वो स्माइलिंग होगा, खुश होगा, तो वो आपके घर में भी खुशियाँ बरसाएगा। तो इस तरीके से आपको ये बनाना है। तो आज का ये वीडियो है मैं यहीं समाप्त करती हूँ। आशा करती हूँ आपको समझ में आ गया होगा कि ये कैसे बनाया जाता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।